हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का doubtnut लाइव पे एंड सभी को very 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 good afternoon. आज के लेक्चर में आ, मैंने आप लोगों को पहले इन्फॉर्म कर दिया था इसके बारे में <clears throat> कि मैं सोच रहा था कि यार यहाँ पे हम लोग ना क्वेश्चन डिस्कशंस की जो एक सीरीज़ है उसको रन कर देते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो है ना उनके क्या कहते हैं आ, जो बोर्ड है they belong to CBSE board, और सीबीएसई बोर्ड में अब की बारी हमारा जो पैटर्न है एग्जाम का वो एमसीक्यू बेस्ड है, है ना। सीबीएसई वालों ने बिल्कुल भी क्या कहते हैं मतलब वो नहीं करा है, मुश्किल नहीं दिया आप लोगों को। उन्होंने बोला है कि भाई आओ स्कूल में, या स्कूल में नहीं भी आना होगा तो हो सकता है कि ऑनलाइन भी हो जाए। अ, अपना मस्त क्या कहते हैं फ़ोन चालू करो और एमसीक्यूज पे ऑप्शन सेलेक्ट करो, that's it, कोई परेशानी नहीं है, कोई समस्या नहीं है, ठीक है। लेकिन वही बात है कि अब उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हम लोगों को अच्छे से मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। कभी-कभी क्वेश्चंस जो हैं कुछ हो सकता है कि यार अलग आ जाए, हो सकता है कि कुछ ऐसे क्वेश्चंस दे दें जिससे देख करके आपको मतलब, मतलब आंखें खुल जाएं कि हाँ यार ये क्या दे दिया है, तो वो सब क्या कहते हैं आ, मतलब नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इस चक्कर में हम चाहते हैं कि अच्छे से डिस्कशन करें। और आज हम लोगों को विनर्स अनाउंसमेंट करना था, बट क्योंकि कुछ टीचर्स जो हैं, बहुत सारे बच्चे हो सकता है कि आज विनर्स अनाउंसमेंट के लिए आ, कहें, ठीक है, तो यार हमें याद है एंड इसके लिए अगेन वेरी वेरी सॉरी, क्योंकि कुछ टीचर्स जो हैं, जैसे कि आपको पता है कि अक्षय सर, स्वाति मैम और मैं, हम तीनों मिलकर ही विनर्स अनाउंसमेंट करेंगे, ठीक है। एंड बहुत सारे टीचर्स जो हैं वो अभी फ्री नहीं हैं, तो जब विनर्स अनाउंसमेंट होगा तो आप लोगों को अपने आप ही पता लग जाएगा, ठीक है। सो उसके लिए सॉरी, थोड़ा सा क्या कहते हैं मतलब दिक्कत होगा, तो उसको हमने कल के लिए पोस्टपोन कर दिया है, क्योंकि टीचर्स जो हैं फ्री नहीं हो रहे हैं बेटा। एंड यहाँ पे थोड़ा टीचर्स की ना तबीयत तबीयत ख़राब है, तो जो हम लोग हैं हमें उनकी क्या कहते हैं क्लासेस लेनी पड़ रही है। तो आउट ऑफ नो वेयर हम लोगों ने विनर्स अनाउंसमेंट का मतलब बेसिकली सब कुछ प्लान कर रखा था, विनर्स भी डिसाइड कर लिए हैं कि कौन-कौन हमारे विनर्स हैं, और मतलब हमने कोशिश करी है कि हर एक बच्चे को कुछ ना कुछ उसके एफर्ट के लिए मिला जाए, दिया जाए। सो बहुत सारी चीज़ें प्लान कर ली हैं एंड इतना वेट करना वर्थ रहेगा, मतलब मजाक नहीं कर रहा कसम से, ठीक है। इतना वेट आप लोग कर रहे हैं उसके लिए थैंक यू सो मच, ठीक है। तो कल के लिए पोस्टपोन किया गया है विनर्स अनाउंसमेंट, कल दो बजे हम लोग विनर्स अनाउंसमेंट कर देंगे, सो आप लोग बेफिक्र रहें, ठीक है। बाकी जब विनर्स अनाउंसमेंट होगा तो आप लोग टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप जो अपना विनर, हाँ, वीडियो होगा ना विनर्स अनाउंसमेंट का, उसको हम यूट्यूब चैनल पे पिन करवा देंगे, तो आप उसको कभी भी देख सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग परेशान ना होए कि हाँ सर हमारे विनर्स नहीं बता रहे हैं। देखो कुछ बच्चे हैं जिनको पता है कि वो जीतने वाले हैं तो वो तो जीत ही जाएंगे, तो उनको तो कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, है ना। बस आप लोगों को अपना काम अच्छे से करना था, आप लोगों ने अपना काम कर दिया है। अब हम लोग थोड़ा सा अपने काम में वो कर रहे हैं, डिले कर रहे हैं, और ऐसा नहीं कि जानबूझ के डिले कर रहे हैं, इट्स जस्ट कि हम लोगों को टाइम नहीं मिल पा रहा है, तीनों टीचर्स को एक साथ टाइम नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि हम लोग सैटरडे को ही एक साथ फ्री होते हैं, तो सैटरडे को ही करते हैं वो सारी चीज़ें। आप लोगों को पता है कि सारे इवेंट्स, टीचर्स की पाठशाला कुछ भी हो, हम लोगों ने हमेशा सैटरडे को ही करा है। बाकी अपना जो doubtnut का ये वाला यूट्यूब चैनल है ना, इसके ऊपर आ, हमारा विनर्स अनाउंसमेंट होगा कल, सो आप लोग बेटा उसमें देख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए ओके, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा आ, एक इंग्लिश स्पीकिंग का वीआईपी कोर्स जो है आप लोगों के लिए बेटा लॉन्च किया जा चुका है। इस वीआईपी कोर्स को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। एंड uh, कल अपनी नौ तारीख है, तो नौ तारीख को पॉसिबली मतलब विल डू दी अनाउंसमेंट्स, ठीक है। जो भी सारी चीज़ें होंगी, जो भी बेसिक फॉर्मेलिटीज़ होंगी, उसको कंप्लीट करके कल हम अनाउंसमेंट्स वगैरह जो है वो कर देंगे, ठीक है। चलो, और बाकी मैंने आप लोगों को बता दिया है कि पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट तो मिल ही रहा है सबको, है ना, और हाँ टेन परसेंट स्कॉलरशिप भी हर एक स्टूडेंट को मिल ही रही है। बाकी कुछ जो टॉप टेन स्टूडेंट्स होंगे उनको ज़्यादा स्कॉलरशिप मिलेगी। सो इट्स नॉट लाइक कि हाँ यार हम लोगों को पार्टिसिपेट करने का कुछ फ़ायदा नहीं हुआ है। एक कंपटीशन में अगर आप जाते हैं तो हर एक स्टूडेंट नहीं जीतता है, है ना, तो बाकी सबको पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट मिलता है, तो बाकी सारे स्टूडेंट्स को पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट मिलेगा, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, ठीक है। चलो, और यहाँ पे हम लोग क्विज करते हैं, जैसे कि आप लोगों को पता ही है। तो अब हमारा जो doubtnut पढ़ते रहो बढ़ते रहो जो है कॉन्टेस्ट, उसके बारे में बात कर लेते हैं। और यहाँ पे देखते हैं, क्विज स्टार्ट कर रहे हैं, और यहाँ पे देखते हैं पहला क्वेश्चन क्विज में क्या है। सो ये आ जाओ जल्दी से। कंडीशंस नेसेसरी फॉर फोटोसिंथेसिस, कौन कौन सी कंडीशंस जो हैं which are necessary for photosynthesis, ये आप लोगों को यहाँ पे बताना है। चलो भाई, okay, so conditions necessary for photosynthesis, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जिनके स्कूल में एग्जाम्स स्टार्ट हो रहे हो, तो यार देखो मैंने अपनी तरफ से आपका जो लाइफ प्रोसेस वाला चैप्टर है वो करवा दिया है, हाउ डू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस जो है वो वाला चैप्टर करवा दिया है, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को करवा दी है। और मैं फिर से अनाउंस कर रहा हूँ कि विनर्स अनाउंसमेंट जो है due to unavailability of teachers उसको पोस्टपोन कर दिया गया है कल के लिए, ठीक है। चलिए जी, सो इस क्विज में हमारा एक ही क्वेश्चन था, एंड इफ इन केस अगर किसी की स्क्रीन पे क्विज नहीं गया है तो वो यहाँ पे देख सकता है, ठीक है भाई। ओके, सो यहाँ पे देखिए हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा। इस ऑप्शन में दे रखा है कंडीशंस, ठीक है। अब यहाँ पे रॉ मटेरियल नहीं पूछा है, अक्सर यहाँ पे पूछा जाता है क्या, कभी-कभी दो दो क्वेश्चन आते हैं सेम ऑप्शंस के बेसिस पे, एक आता है रॉ मटेरियल, ठीक है, एक आता है हमारा कंडीशंस।
क्या? एक आता है रॉ मटेरियल, एक आता है हमारा कंडीशंस। तो रॉ मटेरियल हमारा फोटोसिंथेसिस के लिए क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। कंडीशंस जो है हमारी वो क्या क्या है? वो है हमारी बेसिकली भाई कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, सनलाइट, ठीक है, और क्लोरोफिल। तो ये तीनों, सॉरी चारों चीजें कंडीशंस हैं। लेकिन बन किस तरह है हमारा ग्लूकोज? अगर फोटोसिंथेसिस की बात करें तो उसके बाद हम लोगों को ग्लूकोज मिलता है। ग्लूकोज असल में बन किस तरह है? कार्बन डाइऑक्साइड से और वाटर से। हाँ, उसमें सनलाइट का यूज हो रहा है, क्लोरोफिल का यूज हो रहा है, but again raw material is carbon dioxide and water. और कंडीशन जो है चारों की चारों होंगी, carbon dioxide, water, sunlight, chlorophyll. तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हमारा करेक्ट चॉइस है और उम्मीद करते हैं कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ने ऑप्शन नंबर डी ही सेलेक्ट करा होगा। ओके, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो क्विज का है वो ये रहा। एटीपी का फुल फॉर्म बताना है, बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है ये भी। आप लोगों को हमारी क्लास में फ्री के पॉइंट्स मिलते हैं, मुझे तो ऐसा लगता है, तो इसको जल्दी से बताओ। देखो, और हो सकता है कि आने वाले टाइम पे हम लोग यूट्यूब पे क्लासेस कंडक्ट ना भी करें, है ना, क्योंकि जैसे कि मैंने आप लोगों को इन्फॉर्म किया था कि आप लोगों के नए कुछ कोर्सेज जो हैं स्टार्ट हो रहे हैं, फास्ट ट्रैक कोर्सेज वगैरह जो हैं आप लोगों के 15 सितंबर से स्टार्ट हो रहे हैं, तो उन सारे कोर्सेज के अंदर हम लोगों को जाना है। एंड प्रोबेबली ऐसा हो सकता है कि आ, आने वाले टाइम में, ठीक है, हम आपको सिर्फ वीआईपी कोर्स के अंदर दिखें एंड फ्री कोर्सेज के अंदर ना दिखें। सो ये भी पॉसिबिलिटी बनती है। चलिए जी, सो एटीपी का फुल फॉर्म आप लोगों को यहाँ पे बताना था एंड हो सकता है कि बहुत सारे बच्चों ने अपना आंसर कर दिया होगा। तो यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन दे रखे हैं, adenosine triphosphate, adenine triphosphate, amine triphosphate और ठीक है, ये क्वेश्चन ना मैंने ना बहुत पहले बनाया था, ठीक है, जब कोविड बहुत ज़्यादा ही मतलब क्या कहते हैं फैला हुआ था, ठीक है, तो उसमें मैंने कहते हैं ऑप्शन में बच्चों को एज अ सजेशन यहाँ पे कहा था कि भाई मास्क पहनकर रखा करो, ठीक है, तो आप लोगों को ऐसा नहीं है कि कोविड अभी कम हो गया है, अभी फिर से थर्ड वेव आ रहा है, तो उसके लिए आप लोगों को मास्क पहन कर रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे हमारा करेक्ट चॉइस है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। तो सर ने एजुकेशन के साथ साथ कुछ सजेशन भी दे दिए हैं, ठीक है, इन्फॉर्मेशन के साथ साथ कुछ सजेशन भी दे दिए हैं, इस सजेशन को फॉलो करना है भाई, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा क्विज का वो देख लीजिए क्या है क्या नहीं है। Green colour pigment inside chloroplast वो कौन सा होता है? साइटोफिल, हेमोफिल, क्लोरोफिल, ठीक है, और कुछ बच्चे हमेशा क्लास में लेट आते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रीन कलर पिगमेंट बेटा जी जो हमारा प्रेजेंट होता है किसके अंदर? क्लोरोप्लास्ट के अंदर।
मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो सारे बच्चे हैं ना, ये उल्टे पुल्टे ऑप्शन सेलेक्ट ना कर ले। मैं एक बार ना ऐसी चेक करना चाह रहा हूँ कि लास्ट वाले क्वेश्चन में, ठीक है, कौन सा ऑप्शन बच्चों ने सेलेक्ट किया था। हाँ, ऑप्शन नंबर ए ही किया था, मुझे लगा किसी, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी सेलेक्ट कर रखा था, मास्क पहन कर रखो। अब इसमें किसी बच्चे ने सेलेक्ट कर रखा होगा कि हम लेट आए हैं। देखो इतनी लिबर्टी भी तुम्हें मिल रही है कि तुम लेट आए हो तो फिर <clears throat> वो हो रहा है। अच्छा ये काफ़ी अच्छा है भाई, यहाँ पे मतलब ये थोड़ा सा शॉकिंग भी रहा मेरे लिए क्योंकि हंड्रेड परसेंट बच्चों ने सेलेक्ट कर रखा है क्या, क्लोरोफिल, तो ये तो मतलब काफ़ी ही बढ़िया है। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा लास्ट क्वेश्चन जो है क्विज का, उसको भी देख लेते हैं। तो last question of quiz is, ये देखिए, what is the function of liver. Liver का फंक्शन क्या है? It produces bile, produces enzymes, transfer food या ऑल ऑफ द अबव। और देखो मेरे को ना हर एक क्वेश्चन में परसेंटेज जो है आंसर का, ठीक है, वो काफी अच्छा मिल रहा है, मतलब कि इट इज मोर देन अपना नाइन्टी। तो यानी कि कहीं ना कहीं बच्चे जो हैं जो भी हमारे साथ पढ़ रहे हैं उनको बहुत सारी चीज़ें जो हैं याद हो गई हैं और कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। दो क्वेश्चन में तो मेरे को हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिला है, बाकी एक क्वेश्चन में मेरे को नाइन्टी परसेंट रिजल्ट मिला है। सो ये काफ़ी अच्छा है कि आप लोग जो है हमारे साथ मतलब पढ़ रहे हैं एंड अच्छे तरीके से सारी चीज़ें आप लोगों को पता लग रही है। चलिए जी, तो यहाँ पे भी टाइम होता है अपना फिनिश। अब इस क्वेश्चन में भी हम लोग ज़रा परसेंटेज चेक कर लेते हैं कि कितने परसेंट बच्चों ने ऑप्शन नंबर हमारा जो सही है, लिवर का फंक्शन जो है वो सही सेलेक्ट कर रखा है। एक बार देख लेते हैं। हाँ देखो यहाँ पे भी परसेंटेज जो है हमारा इट इज़ अप्रॉक्सीमेटली 85, तो जो बच्चे हैं वो सही आंसर कर रहे हैं। कुछ बच्चों ने हमारा ऑप्शन नंबर डी सेलेक्ट कर लिया है। देखो यार, मेरे को समझ में आता है कि इसके साथ कंफ्यूजन हो सकता है कि आप लोगों को लगता हो कि हाँ भाई हमारा जो लिवर है वो एंजाइम प्रोड्यूस करता है, बट लिवर फूड को कहाँ ट्रांसफर करता है यार? मेरे को फूड ट्रांसफर का मतलब रोल समझ नहीं आया। लिवर ने फूड को ट्रांसफर करना कब से स्टार्ट कर दिया? और आप लोगों को पता है कि यार जो बाइल होता है हमारा, इस चीज के ऊपर मैंने स्पेशल फोकस रखा था कि बाइल जो होता है हमारा वो फिजिकल डाइजेशन करता है, एक बड़े फैट की बॉल को एक छोटी फैट की बॉल में कन्वर्ट करता है, यानी कि आप कह सकते हैं एक रोटी के टुकड़े को आधे आधे टुकड़े में तोड़ दिया। ऐसा नहीं कि रोटी के अंदर जो अपना स्टार्च था उसको डाइजेस्ट कर दिया, नहीं, बाइल हमारा फिजिकल डाइजेशन कर रहा है, बाइल हमारा केमिकल डाइजेशन नहीं करता। इस पॉइंट के ऊपर मैंने बहुत फोकस किया था और मैंने बोला था कि बाइल जो है हमारा एक डाइजेस्टिव जूस नहीं है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर कोई भी एंजाइम प्रेजेंट नहीं है, उसके अंदर पिगमेंट्स प्रेजेंट है और सॉल्ट प्रेजेंट है। तो ये आप लोगों को सारी बातें मैंने आप बताई थी, आप लोगों को ये सारी बातें याद होनी चाहिए।
पिगमेंट्स और सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं किसके अंदर, बाइल के अंदर। ठीक है बेटा जी, तो ये आप लोगों को याद रखना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, it is important. Digestive juice नहीं है, उसके अंदर एंजाइम प्रेजेंट नहीं होती है। आगे बढ़ लेते हैं अब हम, जैसे कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि यार अब बोर्ड्स में हम लोगों के मतलब जो टर्म वन है वहाँ पे एमसीक्यूज आएंगे, तो मैंने सोचा कि आप लोगों को अब थोड़े एमसीक्यूज जो हैं चैप्टर के हम करवा देते हैं, बीच बीच में असर्शन रीजन भी करवाते रहेंगे क्योंकि कुछ कुछ जगह पे असर्शन और रीजन भी दे रखे थे, तो उसकी भी प्रैक्टिस आप लोगों के लिए ज़रूरी है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ तो पहला क्वेश्चन जो है हमारा, यहाँ पे आप लोगों को सिंपल सा, मैंने एकदम स्टार्टिंग से स्टार्ट करा है, चैप्टर का जो स्टार्टिंग वाला पॉइंट है कि लिविंग क्या है, वहां से, से लेकर के धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे। तो पहला क्वेश्चन क्या है कि अगर आप लोगों को डिफरेंशिएट करना है between a living and a non living movement, ठीक है, non living, the movement of dash is needed, या गलती हो गई है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी मूवमेंट जो है मेंशन कर दिया है, तो बेसिकली यहाँ पे movement of molecular structure, non static movement, ये गलत हो गया यहाँ पे यार, ठीक है, ये यहाँ पे थोड़ा सा मतलब रायता फैल गया है, कोई बात नहीं, ठीक है, जिस बुक से मैंने ली थी, ठीक है, उस बुक की गलती है, ये हमारी गलती नहीं है, ठीक है। चलो इसको जरा, अच्छा इसको इस तरीके से समझना है, ठीक है, इसको इस तरीके से समझना है। देखो सॉरी, इसको थोड़ा करेक्ट करते हैं। To differentiate a living and non living the dash movement of dash is needed. अब यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन मुश्किल है, आप लोगों ने हो सकता है कभी देखा भी ना हो, एंड मैं जानबूझ के थोड़े से क्वेश्चन जो है मुश्किल लेके आया हूँ। मेरे को लगा कि वे उस मतलब यहाँ पे बेसिकली मूवमेंट के बेसिस पे क्लासीफाई किया गया है, बट ऐसा नहीं है। Movement of molecular structure, non static movement, inorganic structure is needed. Molecular structure आप कह सकते हैं बेसिकली अपना मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को हम समझ सकते हैं कि जो अपने मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, सेल्स के अंदर, या आप कह सकते हैं हमारे जो वो होते हैं बेसिकली सारे के सारे कार्बन्स वगैरह होते हैं, सारी चीज़ें जो होती हैं, ठीक है, उसको हम या इस क्वेश्चन को अभी क्या कहते हैं, अभी अगले हम थोड़ा पोस्टपोन करते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ना थोड़ा सा आप लोगों के लिए कॉम्प्लिकेट हो जाएगा। मेरे को यहाँ पे ना आप लोगों को तीन पॉइंट समझाने पड़ेंगे, molecular structure, non static movement और इनऑर्गेनिक स्ट्रक्चर, इसके बारे में आप लोगों को बताना पड़ेगा। जैसे कि मैंने कहा ये क्वेश्चन थोड़े से मुश्किल हैं बीच बीच में, तो मुझे ये क्वेश्चन लगा कि सिर्फ मूवमेंट के बेसिस पे क्लासीफाई करना है, इसलिए मैंने डाल दिया था, बट इसको हम कवर करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए भी नेक्स्ट पे आ जाते हैं। यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन काफी ईजी है। The maintenance of function of living organism must go on even when even when they are not doing, option number A is anything particular, sleeping, moving at a constant speed या हाइबरनेशन।
जो मेंटेनेंस होती है किसकी, फंक्शन ऑफ बॉडी की, उसको हमेशा मतलब करना पड़ता है even when we are doing anything particular, या सिर्फ जब हम सो रहे होते हैं तभी हमारी बॉडी के फंक्शंस को मेंटेन करना पड़ता है, मूविंग एट कांस्टेंट स्पीड या हाइबरनेशन के दौरान। क्या लगता है आप लोगों को कैसा मतलब इसका आंसर होगा? क्योंकि अब तुम लोगों को ना थोड़ा सा डर लगने लग जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आ, थोड़ा सा मतलब दिक्कत हो सकती है, क्योंकि क्वेश्चंस मैंने क्या कहते हैं आप लोगों को आ, ये पहले नहीं करवाए हैं, ठीक है, और जानबूझ के मतलब ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चंस ना आप लोगों को NCERT में मिलेंगे भी नहीं, थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स जा करके, आउट ऑफ द कॉन्सेप्ट जा करके ये सारे क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे अब सवाल उठता है कि सर करेक्ट आंसर हमारा क्या हो सकता है, तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे हमारा भाई एनीथिंग पर्टिकुलर, ठीक है। आपकी बॉडी के जो बेसिक फंक्शंस हैं उसको हमेशा ही मेंटेन करके रखना है, ऐसा नहीं कि जब आप सो रहे हैं तो भी। एग्जाम्पल के तौर पे आप सो रहे होते हैं तो आपका दिल धड़क रहा होता है, लेकिन जब आप जग रहे होते हैं तो भी तो धड़क रहा होता है ना भाई। आप सो रहे होते हैं तो आपकी बॉडी सांस ले रही होती है, लेकिन जब आप कुछ पढ़ रहे होते हैं, कुछ काम कर रहे होते हैं, तो भी तो आपकी बॉडी सांस ले रही होती है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि कुछ भी आप एनीथिंग पर्टिकुलरली कुछ भी करते रहें, आपके बेसिक फंक्शंस जो होते हैं दे मस्ट गो ऑन, ठीक है। तो वो कहने की बातें होती हैं कि हमने उसको देखा तो सांसें रुक गई, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। सांसें आप लोगों की चलती रहती हैं। अगर गलती से ऐसा हो जाता है तो आप लोगों को पता है कि बिना ऑक्सीजन के आप लोगों का मतलब क्या हाल होने वाला है, ठीक है। तो वो, वो क्या कहते हैं, एक और एग्जांपल वो भी कहने की बातें होती हैं कि हमने उसको देखा तो दिल ने धड़कना बंद कर दिया, तो वो भी मतलब इस जस्ट क्या कहते हैं मिथ, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं होगा, अगर ऐसा होगा तो आपकी बॉडी के अंदर ब्लड पंप होना नामुमकिन हो जाएगा, और आप लोगों को पता है कि फिर तो क्या ही होगा आगे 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 मतलब कुछ एक्सप्लेन करना ज़रूरी नहीं है। सो आप चाहे कुछ भी कर रहे हो, कहीं पे भी कर रहे हो, इवन अगर आपकी मम्मी आप लोगों की पिटाई भी कर रही हो तो उस वक्त भी आप लोगों का ब्रेन जो है उसको पता है कि भाई सांस लेना तो ज़रूरी है, हाँ खुद को बचाना ज़रूरी है, ठीक है, मम्मी से दूर भागना ज़रूरी है, बट सांस लेना भी ज़रूरी है, ठीक है। मतलब मम्मी अगर पीछे से चप्पल मार रही है तो चप्पल से ज़रूरी है, मतलब बचना ज़रूरी है, बट दिल का धड़कना भी ज़रूरी है, ठीक है, ब्रीदिंग करना भी ज़रूरी है। तो वो सारे कॉन्सेप्ट्स अपने हमेशा चलते ही रहेंगे। तो इस तरीके से सब इस चीज़ को समझ सकते हैं, ठीक है। कल मेरे पास एक क्वेश्चन आया था एक बच्चे का, मेरे को अभी याद आया, ऑस्मो, ऑस्मो रेगुलेशन का, कि सर ऑस्मो रेगुलेशन क्या होता है। और यार आप लोगों को ना biology याद करना समझना इसलिए आसान लगेगा क्योंकि इसमें आधी चीजें ना वर्ड्स के अंदर छुपी होती है, ठीक है। biology जो है एक लड़की की तरह कॉम्प्लिकेटेड नहीं होती है, इसमें सब कुछ सामने सामने दिखा रखा होता है। यहाँ पे दे रखा है ऑस्मो, ऑस्मो का मतलब क्या होता है, ऑस्मोलैरिटी, ठीक है, ऑस्मोलैरिटी मैंने आप लोगों को पहले भी ये बताया था। रेगुलेशन का मतलब क्या होता है बेटा, किसी चीज को रेगुलेट करना, या आप कह सकते हैं कंट्रोल करना, ठीक है। Osmolarity, osmolarity is basically salt concentration, या कह सकते हैं आप आयन बैलेंस, ठीक है, तो जब बॉडी के अंदर आयन बैलेंस होता है उसको जब हम मेंटेन करते हैं उसको हम कहते हैं ऑस्मो रेगुलेशन। सॉल्ट के अंदर आयन बैलेंस, अगर आयन ज़्यादा है, सॉल्ट ज़्यादा है तो उसको बाहर निकाल दिया या पानी को अंदर ले लिया। अगर सॉल्ट कम है, ठीक है, तो पानी बाहर निकाल दिया ताकि कंसंट्रेशन जो है मेंटेन रहे, ना ज़्यादा आयन रहे ना ज़्यादा क्या कहते हैं पानी रहे। तो इस तरीके से मतलब इसलिए अपना क्या होता है ऑस्मोलैरिटी डिफाइन किया जाता है। ओके, स्लीपिंग आप लोगों को पता है, मूविंग एट कांस्टेंट स्पीड, ऐसा नहीं है कि जब आप कांस्टेंट स्पीड से चल रहे हैं तभी आप लोगों का बेसिक बॉडी जो फंक्शन है वो मेंटेन रखेंगे, ठीक है। और दे रखा है यहाँ पे हाइबरनेशन। हाइबरनेशन अभी आप लोगों के शायद टॉपिक में नहीं है इस वाले में, या इन्वायरमेंट वाला जब हम पढ़ेंगे टॉपिक उसमें आ सकता है, या एक इन्वायरमेंटल स्टडीज करके बचपन में बुक लगती थी हमारी, उसके अंदर भी हाइबरनेशन आता था। इसको हम कहते हैं विंटर स्लीप, ठीक है। कहने को तो कहा जाता है कि भाई जो हमारा भालू है सिर्फ वही करता है, यूजुअली होता है कि भालू भालू जो है ना वो सर्दियों में पूरे टाइम मतलब वो शहद अपने शहद अपने पास इकट्ठा कर लेता है, हनी अपने पास इकट्ठा कर लेता है और एक गुफा में चले जाता है और मस्त वहां पे सिर्फ सोता ही सोता है। मतलब जितने टाइम की सर्दी रहती है दो तीन महीने तक वो सोता ही सोता है, ठीक है। तो कहने को तो विंटर स्लीप जो है बेयर के अंदर देखने को मिलती है, बट मुझे लगता है आजकल के जो बच्चे हमारे वो भी विंटर स्लीप पूरी की पूरी लेते हैं। जैसे ही आप लोगों के विंटर हॉलीडेज पड़ जाते हैं एक डेढ़ हफ्ते तक पूरा मतलब ठंडी के मारे रजाई से बाहर ही नहीं निकलना होता है। मम्मी रजाई के अंदर खाना ला करके दे रही है, ठीक है, कि भाई खाना खा लो, ये कर लो, वो कर लो, मतलब अंदर ही घुसे पड़े हैं, वहीं पे अपना फ़ोन चलाए जा रहे हैं, वहीं पे इंस्टा चल रहा है, वहीं पे सारी चीज़ें चल रही हैं और वहीं पे सब कुछ हो रहा है, ठीक है। तो हाइबरनेशन कहने के लिए तो बेयर के अंदर होता है, बट मुझे लगता है कि आजकल के बच्चे भी हमारे जो हैं वो हाइबरनेशन वो कर रहे हैं, ठीक है। ओके, चलो चलिए जी, सो अब हम चलते हैं आगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे देखो, life process involves continuous process of maintaining function of living organism. All the activities being performed during life cycle of an organism, gener-, uh, generation of energy for purpose of metabolism differ from individual to individual. चलिए इसका बताइए क्या आंसर होगा हमारा। लाइफ प्रोसेस जो होता है हमारा, इट इन्वॉल्व्स, कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है? चलिए ये देखो, अब ये ना क्वेश्चंस थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड से हो जाते हैं, ठीक है। अब आप लोग मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे जो बच्चों के आंसर्स है ना वो ऑप्शन नंबर ए और बी में से मिक्स आ रहे होंगे, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि अगर कंफ्यूजन होगा तो फिर वो वहीं पे होना चाहिए, option number A, option number B, option number A, option number B वहीं से आ रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है continuation of process for maintaining function of living organism, और सेकंड यहाँ पे लिखा है all the activities being performed during life cycle of an organism. <clears throat> अगर आप लोगों के लिए देखा जाए तो नीचे वाला केस जो है, ठीक है, यहाँ पे मेंशन नहीं कर रखा है कि भाई ऑल द एक्टिविटीज में क्या या लाइफ प्रोसेस में क्या होता है, वो सारी प्रोसेसेस विच आर एसेंशियल या वो सारी प्रोसेसेस, ठीक है, जो लाइफ के फंक्शंस को मेंटेन करती हैं, ठीक है। Life process involves continuous processes of maintaining function of living organism. अगर आप लोगों को लाइफ प्रोसेस की डेफिनेशन याद होगी तो वहां पे हम लोगों ने क्या लिखा था कि all the processes which are essential for maintaining life on earth. तो life process involves continuous processes of maintaining functions of living organism, ठीक है। नीचे यहाँ पे क्या दे रखा है, activities of living being performed during it life cycle of an organism. अब एक्टिविटीज की अगर बात करें गए हम लोग, ठीक है, तो एक्टिविटीज में तो बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आप बगल वाली जो पिंकी है उसको देख रहे हैं, वो भी एक पार्ट ऑफ एक्टिविटी है। क्या वो आप लोगों के लिए जीने के लिए जरूरी है, बताइए? तो क्या उसको हम लाइफ प्रोसेस कह सकते हैं? लाइफ प्रोसेस सिर्फ वो एक्टिविटीज होती हैं which are essential for maintenance of life on earth, ठीक है। तो क्या आप लोगों की बॉडी फंक्शन के लिए वो जरूरी है कि आज पिंकी को देख करके आना है तभी हम लोगों की बॉडी काम कर पाएगी? अगर पिंकी को नहीं देखा या राहुल को नहीं देखा तो हमारा काम नहीं चलेगा पूरे दिन, ऐसा तो नहीं होता है ना? बताओ मुझे कि अगर किसी की बॉडी ऐसे काम करती है तो भी बता दो, फिर तो मतलब आप लोगों को ह्यूमन डिक्लेयर नहीं कर सकते हैं। जल्दी बताइए भाई। अच्छा, एक सवाल जो यहाँ पे हमें पता लग रहा है, यहाँ पे एक बच्चा पूछ रहे हैं कि सर रिप्रोडक्शन क्या एक लाइफ प्रोसेस है? यार देखो, रिप्रोडक्शन को we can't say a life process, ठीक है, क्योंकि क्योंकि दिक्कत पता है क्या है? दिक्कत ये है हमारी, रिप्रोडक्शन अगर आप नहीं करते हैं तो आप लोग जिंदा रहेंगे, ठीक है। रिप्रोडक्शन अगर आप नहीं करते हैं तो आप लोग जिंदा रहेंगे, मतलब एक जनरेशन तो जिंदा रहेगी। जैसे कि अगर मैं मान लो कि खुद का एग्जांपल ले लो, अगर आप रिप्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं तो तुम तो पूरा सर्वाइव करोगे ना, क्योंकि तुम लोग डाइजेशन कर रहे हो, तुम लोग ब्रीदिंग रेस्पिरेशन कर रहे हो, तुम लोग क्या कहते हैं ट्रांसपोर्टेशन तुम्हारी बॉडी के अंदर चल रहा है, सारी चीजें हो रही हैं, ग्रोथ हो रही है, हर एक चीज हो रही है। Reproduction is essential for maintaining the continuity of species. Species की कॉन्टिन्यूटी को मेंटेन करने के लिए रिप्रोडक्शन जरूरी है, उसको हम लाइफ प्रोसेस में नहीं डाल सकते हैं। वो इंडिविजुअल लाइफ के लिए जरूरी नहीं है। हाँ, अगर क्या कहते हैं उसको हमें आगे बढ़ाना हो तो उसके लिए वो जरूरी है, ठीक है। समझ में आ रही है बात? हमारा जो लाइफ प्रोसेस होता है उसका मेन जो मोटिव है वो क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है? All the processes which are essential for maintaining life on earth. यार हमारी लाइफ मेंटेन करने के लिए रिप्रोडक्शन इज नॉट इंपॉर्टेंट. और अगर अपनी NCERT आप देखोगे ना, जल्दी से एक बारी अपनी NCERT खोलो, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं कि NCERT साथ लेकर के बैठा करो, और अगर नहीं लेकर के बैठते हो ना तो मैं पहले बता रहा हूं कि बहुत बड़ा पाप करते हो, ठीक है। अगर NCERT खोलोगे तो वहां पे एक बार चेक कर लेते हैं, हो सकता है उन्होंने देना रखा हो, ठीक है, वैसे देना नहीं चाहिए अकॉर्डिंग टू मतलब माय नॉलेज, तभी हम लोग क्या कहते हैं रिप्रोडक्शन का एक अलग से चैप्टर पढ़ते हैं। रिप्रोडक्शन एक लिविंग बीइंग का कैरेक्टरिस्टिक जरूर हो सकता है, ठीक है, कि अगर कोई ऑर्गेनिज्म जो है हमारा लिविंग है तो जाहिर सी बात है कि वो रिप्रोड्यूस करेगा, but it is not a life process, ठीक है, तभी हम लोग लाइफ प्रोसेस वाले चैप्टर के अंदर रिप्रोडक्शन नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। और, और यहाँ पे नहीं दे रखा है, यहाँ पे देखो न्यूट्रिशन दे रखा है, बाकी सारी प्रोसेस दे रखी है, ठीक है। रिप्रोडक्शन कैरेक्टरिस्टिक है, देखो कैरेक्टरिस्टिक होना लिविंग बीइंग का और एसेंशियल फंक्शन होना, दोनों में डिफरेंस है, तो उस चीज के साथ कंफ्यूज मत हो जाना कि हाँ यार ऐसी ऐसी चीजें हैं, ऐसी चीजें नहीं है, ठीक है, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा, वैसे इस क्वेश्चन का आंसर हम बता दें, इस क्वेश्चन का answer is option number A. Okay, next question जो है हमारा वो यहाँ पे देखिए, चलो various maintenance process are needed to, तो यहाँ पे क्या होता है, वेरियस मेंटेनेंस प्रोसेस जो होती है दे आर नीडेड टू, चलो इसका क्या होगा बताओ भाई, वेरियस मेंटेनेंस प्रोसेस जो होती हैं they are needed to survival, ठीक है, prevent damage and breakdown. यार ये ना मतलब बहुत ही ज्यादा आप लोगों के लिए परेशान, मतलब ऐसे क्वेश्चन, इसको भी रुको, इसको रुको, इसको हटाओ, ठीक है। हम्म, एक मिनट, ये वाला पार्ट मैंने कहाँ पे लगा रहे हैं वो वाले क्वेश्चन, मैंने कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे लगा रखे हैं। हाँ ये वाला क्वेश्चन करो, ये क्वेश्चन काफी अच्छा है। Due to complexities of carbon sources different organism use करते हैं क्या, different kind of nutritional processes, different kind of growing processes, different kind of metabolism या different kind of cell structure. ये वाला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसको करो, बताओ क्या होगा इसमें। चलिए जी, due to complexities of carbon sources, okay, so ये क्वेश्चन काफी अच्छा था, इस वजह से मैंने आप लोगों को कुछ बताया है, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं कि क्या आंसर रहा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे दे रखा है different kind of nutritional processes, growing processes, metabolism, cell structure. यार देखो कार्बन सोर्सेज जो हैं हर किसी के लिए अलग अलग हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमारे जो प्लांट्स हैं उनके लिए कार्बन सोर्स क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, फोटोसिंथेसिस के लिए। अगर प्लांट्स की बात करें तो प्लांट्स जो होते हैं हमारे स्टार्च वगैरह यूज करते हैं। अच्छा, अगर हम करें बात एनिमल्स की, तो एनिमल्स के लिए कार्बन सोर्स क्या है हमारा, ग्लूकोज कह लो, ठीक है, स्टार्च कह लो। तो अब प्लांट्स जो होते हैं दे आर ऑटोट्रॉपिक, हम जो है होते हैं हेटरोट्रॉपिक। तो अवेलेबिलिटी ऑफ कार्बन सोर्स के बेसिस पे न्यूट्रिशनल प्रोसेस जो है ये डिफरेंट टाइप्स की हो जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे this is our correct choice. I hope यहाँ पे किसी को कोई परेशानी ना हो। ओके, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इन क्वेश्चंस को हो सके तो नोट डाउन कर लेना। ये क्वेश्चन काफी इजी है। The process of breakdown of food source for cellular need, इसको हम क्या कहते हैं? This question is very easy. यार आ, एक मिनट रुको, चलो इसका आंसर बताओ क्या होगा। यार रिप्रोडक्शन जो है हमारा बेटा जी, it is not a life process, इसके ऊपर बहुत ज्यादा बहस चल रही है, ठीक है। Reproduction is not necessary to maintain life, it is necessary to ensure the continuity of species. Reproduction is not necessary to maintain life. Ma'am आपने वीओडी नहीं करी मैम। चलो इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास क्या आ रहा है, ठीक है, ये क्वेश्चन काफी इजी था, मुझे लगता नहीं कि इसको कुछ एक्सप्लेनेशन भी देना है, ठीक है। नेक्स्ट जो है यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है, which statement is not correct for single celled organism. ठीक है, यहाँ पे सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म जो है आ, उसके बारे में ज़रा हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है, कि कौन से हमारे सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म, उनके बारे में कुछ स्टेटमेंट दे रखी है, क्या है क्या नहीं है, जल्दी से देखते हैं। No specific organs for taking in food is needed, ठीक है, एंड एक्सचेंज ऑफ गैसेस जो होता है फॉर रिमूवल ऑफ वेस्ट में भी नीडेड, ठीक है। चलिए मैम से पूछना कि मैम को छोड़ो।
हेलो एवरीवन, सो कैसे हो तुम सारे के सारे? एंड बढ़िया याद आ रही है तुम लोगों को मेरी, क्या बात है। अच्छा हाँ यार, we are very sorry, poster competition नहीं हो पाया ड्यू टू सम कंडीशंस। मेरी जो वो थी क्लास uh, थी जिस वजह से दो बजे मैम फ्री नहीं थी और अब फिर वापस से मैम की टू थर्टी पे क्लास है, सो मैम थोड़ा बिजी रह रही है, सो उस वजह से हमारा पोस्टर कंपटीशन के हम रिजल्ट्स नहीं अनाउंस कर पाए। बट सर आपने उनको बोल देना हम लोग कल पक्का पक्का से अनाउंस कर देंगे। सो कल पॉजिटिवली हम लोग अनाउंस कर देंगे और कल से मैं आ रही हूँ तुम लोगों को पढ़ाने के लिए आ, इस दो बजे वाले टाइम स्लॉट में। तो कल दो बजे हमारी क्लास लगा करेगी जिसमें मैं आप लोगों को मेटल्स एंड नॉन मेटल्स शुरू करवा दूंगी, ठीक है। सो कल मिलते हैं दो बजे, तब तक के लिए सर से पढ़ लीजिए आप और जल्दी से जल्दी मिलते हैं कल, ठीक है। चलिए तो फिर bye bye, I miss you all, ठीक है, बाय बाय।
और हम जा रहे हैं सुबह नौ बजे, तो आप लोग क्या कहते हैं सुबह नौ बजे आ जाइएगा, ठीक है भैया, टाइम से। ओके चलो, तो <laughs> मैम को भूख लग रही है, मैम खाना खाने के लिए बुला रही हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि हम लोग <laughs> आज, आज देखो ये क्वेश्चंस ले लो, ठीक है, इन क्वेश्चंस को देख लो एंड इनको क्या कहते हैं हम लोग कल कंटिन्यू कर लेंगे। हमारा क्या कहते हैं सारी चीज़ जो है ना, एक बार इसको एज अ होमवर्क कर लो, ठीक है। और अगर मेरी मतलब अगर किसी बच्चे की सुबह क्लास व्लास हो रही है तो वो क्या कहते हैं इसको बाद में रिकॉर्डिंग भी देख लेना, आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो ये सारे क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ठीक है, एंड इसके बाद यहाँ पे देखो आगे आ जाते हैं, the reason for single cell diffusion inefficiency in multicellular organism. फिर नेक्स्ट यहाँ पे various chemical reactions in body use करते हैं डैश फॉर एनर्जी जनरेशन, ये क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है, और थोड़ा सा आप लोगों को हो सकता है कि परेशान करेगा। चलो आगे आते हैं, ये यहाँ पे देखो organism which uses simple food material obtained from in inorganic sources in form of carbon dioxide and water, ठीक है, उनको हम क्या कहते हैं। ये भी क्वेश्चन काफ़ी ईजी है, हो जाएगा आराम से। तो इन सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने की क्वेश्चंस कर, अ, कोशिश करना। Various organisms break down the complex substance into simpler ones with help of multiple organs, small intestine and large intestine और एंजाइम्स या बैक्टीरिया, ठीक है भाई। तो ये सारी चीज़ें आप लोग कर सकते हैं and will discuss all the questions मतलब नेक्स्ट इन द मॉर्निंग, क्या कहते हैं कल, कल तो वेडनेसडे है, एक बार सॉरी थर्सडे है, देख लेते हैं कि कल मेरी क्लास दो बजे होगी या नौ बजे होगी, वरना फ्राइडे से तो मोस्ट प्रोबेबली मतलब हम लोगों का स्वैप हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो आप लोगों से मिलते हैं कल, तब तक वैसे तो रात को भी मिलना है और रात को तो आ ही रहे हैं ना यार, तो सुबह एक क्लास देख लो रिकॉर्डिंग, रात वाली में तो आ ही रहे हैं, तो एक, एक बारी तो एडजस्ट कर सकते हो थोड़ा सा, क्या दिक्कत है बताओ, एक क्लास के लिए एडजस्ट कर लो, शाम वाली में तो हम आ ही रहे हैं ना सात बजे, उसमें तो पढ़ेंगे ही। चलो तब तक के लिए bye bye and thank you so much.